हे गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ मेरा top must have hair essential के बारे में बात करने वाली हूँ, जो सबको फॉलो करना चाहिए। बहुत ही सिंपल है, long and healthy shiny hair के लिए बहुत ही बजट फ्रेंडली है एंड बहुत ही इको फ्रेंडली भी है। सो, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हम लोग जो मिस्टेक करते हैं उस शुरुआत में वो है कोम हम लोग प्लास्टिक का यूज़ करते हैं। आप हमेशा अपने Hair Care रूटीन में Wooden Comb को ही यूज़ किया करें। Wooden Comb बहुत ही अच्छा होता है, आपके हेयर के जो ग्रोथ है उसको सबसे पहले टारगेट करता है। एंड Wooden Comb में ना ब्रेकेज बहुत ज़्यादा कम होता है, लगभग होता ही नहीं है। सही से आप कोम करोगे तो आपके हेयर के जो ब्लड सर्कुलेशन को है उसको बहुत अच्छे से पूरा हेयर पे, पूरा आपका सर पे ब्लड सर्कुलेशन को हाई करते हैं, जिसके कारण आपका हेयर बहुत ही लॉन्ग हेल्दी शाइनी रहती है। तो आप Wooden Comb को अपने हेयर रूटीन में ज़रूर यूज़ करें। नेक्स्ट Hair Mist या फिर टोनर जो भी बोल लो, तो मैं थोड़ा सा गर्म पानी में रोजमेरी लिप्स को मैं डाल लूँगी और इसको अच्छे से मैं बॉईल कर लूँगी जस्ट दस मिनट के लिए। और मैं एक टाइम के लिए बना रही हूँ, जस्ट एक दिन के लिए, उसके अकॉर्डिंग मैंने पानी लिया है और ये अच्छे से बॉईल हो गया है। इसको छान के ठंडा कर लेंगे, उसके बाद स्प्रे बॉटल में इसको डाल लेंगे एंड ये हो गया है रेडी टू यूज़। इसको यूज़ करने का बहुत सारा फ़ायदा है और मेरा फेवरेट है क्योंकि झटपट बन जाता है और बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली भी है। रोज़मेरी वाटर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी Hair growth को टारगेट करता है, बहुत जल्दी बूस्ट देता है एंड आपके स्कैल्प को बहुत ज़्यादा हेल्दी रहता है। स्कैल्प अगर इची रहता है तो उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। आपका डैंड्रफ है तो डैंड्रफ को फाइट करेगा। आपके हेयर अगर बहुत ज़्यादा रूखा सूखा ड्राई है लाइक मी, क्योंकि मेरा हेयर का कलर किया हुआ है तो मेरा हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई रहता है, तो आपको हेयर को एक नरिशिंग देगा, एक शाइनी इफेक्ट देगा और ये हेयर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। एक से दो घंटा लग रहा है, उसके बाद Shampoo कर लो। नेक्स्ट है Hair Oiling. Hair Oiling से बेस्ट कंडीशनर पूरा वर्ल्ड में नहीं है। हम लोग बचपन से ही देखते आए अपने नानी दादी को Hair Oiling कितना करते हुए, यार हम लोग भी पकड़ पकड़ के करवाते थे। आज मैं कोकोनट ऑयल यूज़ कर रही हूँ। इसमें मैंने थोड़ा सा मेथी, थोड़ा सा कलौंजी मैंने ऐड किया है। ऑयल को थोड़ा सा मैंने वार्म कर लिया था।
अब मैं अच्छे से स्कैल्प में लगाऊंगी एंड फुल लेंथ पे लगाऊंगी। Hair Oiling करने से आपको हेयर को इतना अच्छे से नरिशमेंट मिलता है, आपका हेयर इतना अच्छे से कंडीशनर होता है, आपका हेयर का ग्रोथ इतना फास्ट होता है और आपका जो ग्रे होने का जो चांस रहता है फिर ग्रे हेयर को ना बहुत ज़्यादा स्लो कर देता है। एंड मैं जब भी Hair Oiling करती हूँ खुद को ऐसे मैं मसाज देती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा फील होता है, तो मैं खुद ही कर लेती हूँ। एंड जो ड्राई डैमेज रफ हो जाता है हेयर कलर करवाने से या फिर हम लोग जो हीट टूल यूज़ कर सकते करते हैं उसके वजह से, तो आपको हेयर को बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट करता है। तो Hair Oiling और हफ्ते में दो से तीन बार तो करना ही चाहिए, नहीं तो आप एक बार वीक में ज़रूर करें। नेक्स्ट है Shampoo, जो कि हम सब लोग ही करते हैं, हफ्ते में एक या दो दिन हम लोग करते ही करते हैं, बट इसको वीकली तीन दिन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे आपका स्कैल्प बहुत क्लीन रहता है, डर्ट एंड धूल जो भी रहता है वो भी क्लीन रिमूव हो जाता है। आप सल्फेट फ्री और पैराबिन फ्री Shampoo किया करें। एंड आप एक चीज़ हमेशा याद रखें, आप अगर स्कैल्प क्लीन रहेगा, डैंड्रफ फ्री रहेगा, तब कोई भी प्रोडक्ट जब यूज़ करोगे अच्छे से पेनिट्रेट होता है। तो मैं यूज़ करती हूँ, जब भी Shampoo करती हूँ ये ब्रश यूज़ करती हूँ। ये Shampoo करते हैं, ये ब्रश बहुत ही सॉफ्ट होता है, बहुत ही अच्छे से मसाज भी मिल जाता है, बहुत अच्छे से स्कैल्प क्लीन भी रहता है एंड बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है। तो आप लोग यूज़ करना, मैंने सोचा मैं आप लोगों को बता दूँ इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है, सो मस्ट have. Next है हेयर टॉवल। अगर आप नॉर्मल हेयर टॉवल यूज़ करो तो सबसे बड़ा गलती कर रहे हो। आपको हमेशा अपने हेयर के लिए माइक्रो फाइबर टॉवल यूज़ करना चाहिए, बहुत ही जेंटल होता है, क्विकली वाटर को सोक करता है, बहुत ही सॉफ्ट एंड लाइट वेट होता है एंड इससे आपका हेयर जो ब्रेकेज होता है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। स्प्लिटन होने का एकदम डर नहीं रहता है क्योंकि इससे स्प्लिटन भी बहुत ज़्यादा कम हो जाता है एंड बहुत ही अच्छे से सोक करता है वाटर को। इसके कारण आपका सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट वैसे ही आपका हेयर ड्राई हो जाता है, तो ड्रायर का भी ज़रूरत नहीं पड़ता है। उसके बाद आपका जो पसंद आए, आपका हेयर ऑयल या फिर आपका सीरम जो भी आपको पसंद है, थोड़ा सा लेके अपने हेयर पे अच्छे से स्प्रेड कर ले, उससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और मैनेजेबल रहेगा। नेक्स्ट है hair spa at home. Hair spa बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हेयर के लिए, पर चार से पाँच हज़ार सैलून में हर महीने देना पॉसिबल नहीं होता क्योंकि बजट फ्रेंडली नहीं है। तो मैं घर पे करती हूँ, बहुत ही इफेक्टिव है। कोई भी conditioner या Hair Mask आप अपने हेयर के लेंथ के हिसाब से ले लेंगे। मैं टू टीस्पून ले रही हूँ। उसके बाद मैं विटामिन ई कैप्सूल वो भी मैं दो ही लूँगी आपका हेयर के लेंथ के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद मैं थोड़ा सा हनी ले लूँगी। ये पूरा प्योर हनी है, मैं कश्मीर से ले जब गई थी मैं लेके आई थी। उसके बाद ऑलिव ऑयल, आप चाहे तो कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे ना दो चीज़ ऐड कर सकते हैं, वो है एक कर्ड ऐड कर सकते हैं आप और एक है बनाना। मैं दोनों की स्किप कर रही हूँ क्योंकि अभी नवंबर आ चुका है, मेरे को थोड़ा ठंडे का प्रॉब्लम है, शिकायत है, इसलिए मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा ठंडा लग जाता है। आप लोग चाहो तो यूज़ कर सकते हो। इसके बाद फुल लेंथ पे इसको अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। ये hair spa एक बार आप करके देखना, आपको कितना अच्छा रिजल्ट मिलेगा। कभी दोबारा पार्लर जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इसको अच्छे से पूरा हेयर में अच्छे से इसको लगा लेंगे। इसके बाद ख़त्म नहीं हुआ है, अभी भी काम बाकी है क्योंकि हम लोग लगाएंगे शावर कैप। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है गाइस। और ये शावर कैप भी आपको दस रुपया में एक मिल जाता है। ये तो मैंने लोकल मार्केट से लिया था, आप लोग इसको अमेज़न से भी ले सकते हो, लोकल मार्केट से भी ले सकते हो। और ये एक बार अगर लोगे और ये वाला अगर स्पा आप करा रहे हो तो तीन चार बार आप आराम से इसको रिपीट करके यूज़ कर सकते हो। सो यस गाइस, ये अच्छे से पूरा हेयर को कवर कर लेना है। उसके बाद भी काम बाकी है, हम लोग करेंगे हेयर को स्टीम, क्योंकि hair spa जो कर रही हूँ तो घर पे ही एक कैप, ऐसा स्टीमर कैप आप ले सकते हो, अमेज़न से मैंने लिया था और इसको ना चार से पाँच साल हो गया है मैं यूज़ करूँ, अभी भी ख़राब भी नहीं हुआ है। बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि आपका पैसा बहुत ज़्यादा सेव हो जाता है। आप घर पे कर सकते हो, ऑयलिंग भी कर सकते हो, तब भी आप स्टीम ले सकते हो, hair spa भी आप करोगे तो घर पे ही आपका हो जाता है। एंड ये स्पा कर मतलब पूरा जो लगाया हम लोगों ने क्रीम, इसके बाद आप चालीस मिनट या फिर एक घंटा आप आराम से रख सकते हो। एंड दही और बनाना अगर आप दे रहे हो तो आप आधा घंटा रखना, अगर ठंडी के शिकायत अगर हो, अदरवाइज़ आप रख सकते हो एक घंटा। इसके बाद आपका हेयर बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाता है, बहुत ज़्यादा मैनेजेबल हो जाता है। आपने अगर हेयर में कलर किया है वो भी बहुत अच्छे से मेंटेन रहता है। आपको तीन चार हज़ार खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। Happy hair. Next है Aloevera Gel. आप Aloevera Gel भी यूज़ कर सकते हो या फिर आपके घर पे एलोवेरा प्लांट हो तो उसको भी यूज़ कर सकते हो। पर Aloevera Gel यूज़ करोगे तो आपको एवरी डे Shampoo करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एवरी नाइट आप Aloevera Gel को अपने हेयर पे अच्छे से अप्लाई करोगे, आपके हेयर इतना ज़्यादा स्मूथ रहता है, डैमेज भी रहता है तो उसको अच्छे से रिपेयर भी करता है, आपके हेयर पे शाइनी रहता है, आपको एक स्मूथनेस मिलता है। एंड आपके हेयर में जो स्कैल्प में जो इचीनेस रहता है ना, जो डैंड्रफ हो जाता है, उससे भी आपको बहुत राहत मिलेगा। तो बहुत अच्छा होता है। तो इसको आप ज़रूर वन मंथ तक अगर रेगुलरिटी के साथ इसको आप ट्राई करोगे, मेंटेन रखोगे ना, तो बहुत अच्छा आपको रिजल्ट दिखने मिलेगा। तो इसको ज़रूर आप अपने रूटीन पे इंक्लूड करें।
नेक्स्ट है हीटिंग टूल, जो कि हम सब कोई स्ट्रेटनर हेयर कलर यूज़ तो करते ही, पर हेयर प्रोटेक्टर हम लोग यूज़ करना भूल जाते हैं या फिर कभी-कभी जानबूझ के भी हम लोग स्किप करते हैं, जिसके कारण हमारे हेयर जल जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं। आप Aloevera Gel भी यूज़ कर सकते हो, इससे आपका हेयर को प्रोटेक्ट रहेगा, एक पूरा लेयर बन जाता है जिसके कारण आपका हेयर जलता नहीं है, डैमेज नहीं होता है। जो एकदम पूरा धुआं निकलता है, इतना ज़्यादा आपको हीट नहीं देना है, उतना ही देना है जितना आपका हेयर का नीड होता है। इससे छोटा-छोटा चीज़ों के आप फॉलो करोगे तो आपके हेयर भी बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा, बहुत ज़्यादा शाइनी रहेगा एंड आप अपने हैप्पी हेयर के साथ अपना हर एक स्टाइल को एंजॉय कर सकोगे। और मैं कुछ क्रंचीज ऐसे गार्डर यूज़ करती हूँ जिसके कारण मेरा हेयर ज़्यादा ब्रेकेज नहीं होता है। एंड ये तो एसेंशियल नहीं है, पर मैं दिखा देती हूँ कि मैं छोटा-छोटा ऐसे क्लिप ऐसा टूल यूज़ कर सकती करती हूँ जिसके कारण मैं थोड़ा-थोड़ा क्यूट क्यूट हेयर स्टाइल में बना लेती हूँ। बट ये सारे जो क्लचर है ना, बहुत अच्छे से आपका हेयर ना ब्रेक नहीं होता है, जैसे नॉर्मल क्लचर में हो जाता है। ये मैंने एच एम से लिया था और ये मैंने क्लिप में लगा रही हूँ जब मैं फेस पैक लगाती हूँ। ये कोई एसेंशियल नहीं है, जस्ट मैं एवी लगा रही हूँ। ऐसे ही क्लचर से आप जब conditioner करोगे, Shampoo करने के बाद अपने हेयर को टाई कर सकते हो, जिससे आपका conditioner एक दो मिनट आपके हेयर पे भी रह जाएगा और आपका हेयर इधर उधर भागेगा भी नहीं। और इससे बहुत क्यूट क्यूट हेयर स्टाइल भी बन जाता है। मेरा तो आज बाई चांस में भी बन गया है, नहीं तो नहीं बनता है मेरा। एंड मैं जब ऑफिस जाती हूँ तो ये सारे हेयर स्टाइल में ट्राई करती हूँ एंड ये छोटा सा हेयर क्लिप में लगा लेती हूँ। ये ऑफिस के लिए तो एकदम बेस्ट रहता है, बहुत ही सोवर लगता है एंड एवरग्रीन है ये हेयर स्टाइल। एंड अपने डाइट पे ज़रूर आप हेल्दी फूड को इंक्लूड ज़रूर करना। हेयर के लिए मैंने अलग से डाइट प्लान शेयर किया है, आई बटन एंड डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगी, तो आप लोग जाके चेकआउट करना। आपको पूरा पता चल जाएगा आपको सुबह से लेके रात तक क्या-क्या खाना है, क्या-क्या इंक्लूड करना है, क्या-क्या नहीं खाना है। सो I hope आप लोगों को उससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगा। और अपने हेयर को कभी भी टाइट एकदम पोनी मत करना, इससे बहुत ज़्यादा Hair fall होता है। मैं पहले बहुत करती थी पर अब मैं नहीं करती हूँ। एकदम थोड़ा सा लूज पोनी करना, जिससे अच्छा भी लगेगा और आपका Hair fall भी ज़्यादा नहीं होगा। और सोने से पहले गाइस हेयर में एक ड्राई मसाज ज़रूर देना, वो है अपने हेयर को पीछे करके ऐसा करके अपने हेयर को बहुत ही हल्के हाथ से आप मसाज देना। इससे आपका हेयर का ग्रोथ भी बहुत अच्छा होगा, ब्लड सर्कुलेशन भी बहुत हाई होगा, इससे आपका Hair fall भी रिड्यूस हो जाएगा। सिल्क पिलो कवर ज़रूर यूज़ करना, स्प्लिटर नहीं होगा, हेयर ब्रेकेज नहीं होगा और आपका ओवरऑल हेयर बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा। गाइस मेरा बचपन वाला हेयर स्टाइल हो तो मैंने आप लोगों को दिखाया नहीं <laughs> मजाक था।
सो गाइज आज का वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। आई होप आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है और वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब कर लेना मेरा चैनल को, लाइक कर देना एंड शेयर भी कर देना। फिर मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, बाय।